हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है महिंद्रा के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है फरिया और मैं लेकर के आई हूँ मिशन SSC 2024। बट उससे पहले आप सभी को हैप्पी होली। आज होलिका दहन है तो आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं उस चीज़ की। फेस्टिवल है, खुशियों का फेस्टिवल है, तो अपने आसपास के लोगों के साथ भी खुशियों को शेयर करिए। स्पेशली ऐसे लोग जो आपको लगता है कि ये फेस्टिवल नहीं सेलिब्रेट कर सकते, आर्थिक रूप से या सामाजिक रूप से कमज़ोर हैं, तो उनके साथ आप इन खुशियों को ज़रूर शेयर करिएगा ताकि आपकी जो खुशियां हैं वो डबल हो जाएं। होली का त्यौहार है, प्यार बांटिए, खुशियां बांटिए, रंग बांटिए सभी के साथ, बट साथ ही साथ पढ़ाई भी करना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए आप जानते हैं जैसे हमने प्रॉमिस किया था कि होली पे एक सेशन आएगा बहुत इंपॉर्टेंट, वो है वर्ल्ड मैपिंग का सेशन। तो आज का ये सेशन हम लेकर के आए वर्ल्ड मैपिंग पे। इजी क्वेश्चंस है, क्वेश्चंस के थ्रू हम पढ़ेंगे तो ज़्यादा चीज़ें आप ग्रास्प कर पाओगे, पढ़ पाओगे। तो मैंने सोचा कि आपके लिए क्यों ना होली पे एक गिफ्ट दे दिया जाए, वर्ल्ड मैपिंग का सेशन लेकर के आएँ, क्योंकि लगातार मैंने नोटिस किया है कि वर्ल्ड मैपिंग के जब भी क्वेश्चंस आते हैं तो वो आप फॉल्टर कर जाते हो, क्वेश्चंस खराब ही करते जाते हो, गलत ही करते जाते हो। बट आज हम कोशिश ये करेंगे कि ईजी क्वेश्चंस रखें, फन मोड में रखें। फेस्टिवल का दिन है तो इसीलिए इस हिसाब से हम आज के सेशन को कंडक्ट करेंगे। तो आप सभी का स्वागत है सेशन में, welcome everyone. जितने भी लोग मेरे साथ जुड़ रहे हैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो Telegram channel GS by Faria ma'am आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें एक चैट ग्रुप है, एक डिस्कशन ग्रुप है जिसे आप स्कैन करके ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें लिंक मैंने डाल रखा है। अगर आपका कोई सवाल है, कोई डाउट या कोई क्वेश्चन अगर आपको नहीं समझ में आता है तो आप मुझसे टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं और जो भी सेशन है हमारे उन सब की PDF आपको मिल जाते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल पे ही। तो फटाफट सब लोग एक बार सेशन को लाइक कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ इस सेशन को शेयर कर दिया करो एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली अगर चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है, चलो रेडी एवरीवन, तो चलो शुरुआत करते हैं आज इस सेशन की। पहला सवाल है, मराकेश देश किस शहर में है, मतलब किस कंट्री में ये शहर है, है ना, किस देश का ये एक शहर है मराकेश? UAE, Saudi Arabia, Morocco या फिर ईरान। आपके लिए 30 सेकेंड्स का टाइम होता है, तो कोशिश ये करिए 30 सेकेंड्स के अंदर सभी लोग इसका आंसर देंगे। मराकेश बहुत इंपॉर्टेंट सिटी है। मराकेश अग्रीमेंट के बारे में अगर आपने पढ़ा होगा तो शायद थोड़ा बहुत अंदाजा होगा कि ये क्या है। पर्यावरण से रिलेटेड है मराकेश अग्रीमेंट, आपने अगर सुना होगा, कॉप, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, तो थोड़ा बहुत अंदाजा अगर लगा सकते हैं तो मराकेश जो सिटी है, तो जितने लोगों ने भी सी आंसर दिया है मोरक्को, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी मोरक्को। है कहाँ ये? अफ्रीका में, जो आपका अफ्रीका का महाद्वीप है वहां पर है, मोरक्को में। तो देखो हम इसी तरीके से आज क्वेश्चन सॉल्व करेंगे कि क्वेश्चंस के साथ हम उसका मैप भी दिखा दें, आपको इमेज भी दिखा दें, ताकि आपको वो चीज़ें क्या हो जाएं, याद हो जाएं। देखो ये है आपका अटलांटिक ओशन, ये रहा आपका अटलांटिक ओशन, ये है मोरक्को की सिटी और मोरक्को की कैपिटल है मराकेश। ठीक है, मोरक्को की कैपिटल है मराकेश। आप एक तरफ देख रहे हैं ये लगा हुआ है स्पेन, तो स्पेन से ये डिवाइड हो रहा है। ये पूरा जो कॉन्टिनेंट नजर आ रहा है, महाद्वीप नजर आ रहा है, ये कौन सा है महाद्वीप? अफ्रीका का महाद्वीप है, अफ्रीका का महाद्वीप है ये। और मराकेश यानी मोरक्को जो है आपका एक देश है अफ्रीका का। सहारा डेजर्ट, सहारा मरुस्थल के बारे में पढ़ा होगा, तो सहारा मरुस्थल का ऊपरी इलाका है ना, वो मोरक्को को टच करता है और मराकश वहाँ की ही एक सिटी है। तो I hope ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। Which one is the world's narrowest and longest nation? विश्व का सबसे संकरा और लंबा देश कौन सा है? मतलब बहुत ही पतला है, पतला भी है और उतना ही लंबा भी है, तो ये कौन सा देश है? जापान, अर्जेंटीना, न्यूजीलैंड या फिर चिली? समय शुरू हो गया है आपके लिए। अगर World Map का फोटो दिमाग में हो तो आप ये चीज़ें बता सकते हैं कि कौन सा देश है जो सबसे लंबा है और पतला भी है। जापान, अर्जेंटीना, न्यूजीलैंड या फिर चिली। एटलीस्ट ये सारे नेशंस का नाम तो सुना ही होगा आप लोगों ने। चलो देखते हैं किसने किसने क्या आंसर दिया है। देखो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी चिली। हाँ जी, चिली बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर डी चिली। अगर आप मैप देखें, ये साउथ अमेरिका में है, दक्षिण अमेरिका, साउथ अमेरिका, दक्षिण अमेरिका की एक देश है जिसे हम बोलते हैं चिली। आप देख रहे हो पैसिफिक ओशन एक तरफ, प्रशांत महासागर लगा हुआ है और एक तरफ आपको मिल रहा है अटलांटिक ओशन। तो ये दोनों ही ओशंस की तरफ क्या कर रहा है, टच कर रहा है। ये देखिए इतना लंबा देश है पर कितना पतला है, इसकी बाउंड्री कितनी पतली है। तो ये सबसे लंबा देश है और पतला देश है चिली। कैपिटल क्या है इसकी? कैपिटल है सैंटियागो। तो चिली की कैपिटल है क्या? सैंटियागो। ठीक है, पतला और लंबा तो है ही, साथ ही साथ ये ड्राइएस्ट कंट्री भी है।
मतलब यहाँ पे वर्षा नहीं होती, बारिश बहुत कम होती है। तो इसके पास में लगे हुए मरुस्थल भी हैं। ये चिली का जो कंट्री है ये बहुत ही ड्राई कंट्री है, वर्षा नहीं होती, शुष्क है। शुष्क होगी तो वनस्पति भी नहीं होगी, वेजिटेशन भी नहीं होगी। लंबी और पतली और सूखी कंट्री है चिली, कहाँ पे? दक्षिण अमेरिका में। ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 3। अटलांटिक और प्रशांत दोनों तटरेखा वाला एकमात्र दक्षिण अमेरिका का देश कौन सा है? कौन सा ऐसा देश है जो दोनों की तटरेखा को टच कर रहा है? अभी हम लोगों ने मैप में देखा ना कि आपका एक तरफ प्रशांत महासागर है, एक तरफ अटलांटिक है, तो कौन सा ऐसा देश है? देखो चिली यहाँ पर है, है ना, चिली टच नहीं कर रहा है। तो बताना है इस वाले क्वेश्चन में कि कौन सा देश है जो टच कर रहा है, कोलंबिया, ब्राजील, वेनेजुएला या फिर चिली। क्वेश्चन नंबर 3। देखो एक आंसर तो मैंने बता दिया कि चिली तो नहीं है, अब बाकी तीन में से आपको सेलेक्ट करना है और बताना है कि कौन सा देश होगा। चलो एक आंसर तो मैंने बता दिया कि भैया चिली तो नहीं है, बाकी आंसर में से क्या लग रहा है? कोलंबिया, ब्राजील और वेनेजुएला में। Question number 3, okay, correct answer option number A है, कोलंबिया है। देखते हैं इसके बारे में। देखो ये है पूरा दक्षिण अमेरिका का मैप, पूरा पूरा मैप है। कौन कौन सी कंट्रीज ऐसी हैं जो टच कर रही हैं एक तरफ अटलांटिक को, ये पूरा, ये अटलांटिक है ना, तो ये पूरा नीला एरिया जो आपको दिख रहा है यहाँ से यहाँ तक, ये पूरा अटलांटिक महासागर है। एक तरफ ये वाला जो एरिया मिल रहा है ये क्या है आपका? पैसिफिक है, यानी प्रशांत महासागर है, है ना। अब देखो ये है कंट्री कोलंबिया। कोलंबिया एक ऐसी कंट्री है जो दोनों को टच कर रही है। इसका ये वाला बॉर्डर देखिए टच कर रहा है अटलांटिक को, और इधर का बॉर्डर टच कर रहा है किसको? प्रशांत महासागर को, पैसिफिक को। तो कोलंबिया क्या कर रही है? दोनों को टच कर रही है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? कोलंबिया होगा। बाकी जो ऑप्शंस हैं आपके देखिए ब्राजील और वेनेजुएला, इन दोनों की भी अगर आप लोकेशन देखो तो ब्राजील तो है नहीं क्योंकि सिर्फ एक साइड पे है, और वेनेजुएला भी सिर्फ अटलांटिक को टच कर रही है, प्रशांत को नहीं टच कर रही है, राइट। चलो क्वेश्चन नंबर 4 पे बढ़ते हैं। Which one is the capital of Somalia? Somalia की राजधानी कौन सी है? जिबूती, मोगादिशु, अडिस अबाबा या फिर नाइरोबी? सोमालिया एक कंट्री है, कहाँ की है? अफ्रीका की। ठीक है, अफ्रीका की एक कंट्री है सोमालिया, इसकी कैपिटल क्या है ये बताना है। जिबूती, मोगादिशु, अडिस अबाबा या फिर नाइरोबी। फटाफट इसका आंसर दे दीजिए। 30 सेकेंड्स का टाइम है आपके पास।
ओके, समय हुआ समाप्त। क्या आंसर है इसका? देखिए करेक्ट आंसर है Mogadishu. Correct answer option number B, Mogadishu. ठीक है, देखो ये है पूरा आपका अफ्रीका। ठीक है, अफ्रीका को अगर आपने मैप में देखा होगा तो अफ्रीका का पश्चिम वाला भाग जो है, वेस्टर्न एरिया जो है, ये है वो, और ये रही आपकी सोमालिया की कंट्री। कैपिटल अगर देखें तो ये देखिए, ये रही कैपिटल, बिल्कुल इसके पश्चिमी तट पे लगी हुई है, मोगादिशु है। एक पोर्ट सिटी है, पोत है ये, है ना, बंदरगाह है यहाँ पे मोगादिशु का है, इंपॉर्टेंट जगह है। अब गल्फ ऑफ एडन से लगा हुआ है, एडन की जो खाड़ी है उससे लगी हुई है ये कंट्री। इंडियन ओशन, हिंद महासागर से लगी हुई है। सोमालिया एक इम्पॉर्टेंट कंट्री है। देखो इम्पॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि लगातार अफ्रीका के जितने भी नेशंस हैं उसमें कहीं ना कहीं आप देख रहे होगे कि वो चीज़ें चलती हैं। जैसे सिविल वॉर चल रही है कि आपस में सोमालिया में भी ऐसा हुआ कि जो वहाँ के नागरिक लोग हैं वो जो वहाँ के शासन है उनके साथ आपस में कुछ वॉर चल रही थी, सिविल वॉर जिसे हम कहते हैं, कुछ लड़ाई थी, तो वो चीज़ें डिस्टर्ब कंट्री है पूरी। जिबूती वैसे ही है, इजिप्ट का भी हाल लगभग लगभग वैसे ही रहता है। तो जो यहाँ से माइग्रेंट्स होते हैं वो सारे मूव करके कहाँ जाते हैं, इजिप्ट की तरफ जाते हैं, और इजिप्ट इसीलिए काफ़ी परेशान रहता है। वैसे ही एक तो पूरा सहारा मरुस्थल का एरिया है, डेजर्ट है, ड्राई एरिया है, ऊपर से माइग्रेंट्स बहुत ज़्यादा आते हैं, लोग वहाँ जो है पहुँच जाते हैं, तो उनका पालन पोषण करना, साथ में अपनी कंट्री की पॉपुलेशन को देखना, तो it is very difficult for Egypt. ठीक है, तो सोमालिया वगैरह हैं या सुमात्रा, इथियोपिया है आपकी, जिबूती है, ये कंट्रीज थोड़ी सी डिस्टर्ब्ड कंट्रीज में आती हैं जो है अफ्रीका के वेस्टर्न भाग में आती है। इनफैक्ट अफ्रीका का पूरा पश्चिमी क्षेत्र जो है, उत्तर पश्चिम क्षेत्र जो है अफ्रीका का, काफ़ी गरीबी से भरा हुआ है, बहुत ज़्यादा वॉर वगैरह रहती है, तो it's a problematic area in Africa. ठीक, चलो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। Which country is not in the region known as Horn of Africa? Horn of Africa के नाम से जाने जाने वाले क्षेत्र में कौन सा देश शामिल नहीं है? अभी मैंने जैसे बोला ना कि अफ्रीका का पश्चिम का इलाका है तो उसको कहा जाता है हॉर्न, क्योंकि वो सींग जैसा लगता है, तो उसमें से कौन सा कंट्री नहीं है? इरिट्रिया, जिबूती, इथियोपिया और सूडान। हॉर्न में नहीं है। अगर इस तरीके से आप मैप पे, अभी हम देखेंगे मैप को भी, तो कुछ इस तरीके से नजर आता है अफ्रीका का ये वाला एरिया, पश्चिम वाला एरिया। तो वेस्टर्न साइड में कौन सी ऐसी कंट्री है जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका में नहीं आती है? Question number 5।
फटाफट सब लोग इसका आंसर देंगे। चलो समय हो गया समाप्त। अब एक बार देखते हैं अफ्रीका का हॉर्न। ये है आपका अफ्रीका का हॉर्न, इरिट्रिया। देखिए ये पूरा एरिया जो है, एक मिनट इसको हम क्लियर कर लेते हैं तब देखते हैं। ये जो पूरा एरिया है, ठीक है, इस एरिया को कहा जाता है हॉर्न ऑफ अफ्रीका। तो कौन कौन सी कंट्रीज इसमें आ रही हैं? देखिए इरिट्रिया एक ये रही, दूसरी है आपकी जिबूती, तीसरी है आपकी इथियोपिया और चौथी है आपकी सोमालिया। ठीक है, ये चार कंट्रीज हैं जो आती हैं। जो आपका ऑप्शन दिया हुआ था सूडान, तो सूडान आप देख रहे हो क्या अंदर की तरफ है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number D, Sudan. तो सूडान नहीं है, बाकी ये तीनों कंट्री हो गई इरिट्रिया, जिबूती और इथियोपिया। ठीक है, और साथ में आपकी सोमालिया। ये चार कंट्रीज हैं जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका में इंक्लूड की जाती हैं। क्लियर हो गया? बढ़े आगे, चलो अगले सवाल पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 6 पे। विश्व में सबसे अधिक जनसंख्या वाला स्थलरुद्ध देश कौन सा है? Which one is the most populous landlocked country in the world? Landlocked का मतलब क्या होता है कि चारों तरफ से जमीन से घिरा हुआ, मतलब किसी ओशन महासागर की तरफ इसकी ओपनिंग ना हो। तो कौन सा ऐसा देश है जिसमें सबसे ज्यादा जनसंख्या है और वो घिरा हुआ है चारों तरफ से शहर देशों से, यानी लैंड से? युगांडा, इथियोपिया, चैड या फिर नाइगर। नाइजर भी बोलते हैं इसको, नाइगर भी बोलते हैं, नाइजर वैसे कह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 6, ये सारे ही देश कहाँ के हैं? अफ्रीका के हैं। ठीक है, तो कौन सा ऐसा देश है जिसकी जनसंख्या सबसे ज्यादा है और ये लैंडलॉक्ड है? चलो समय हो गया है आपका समाप्त। अब देखते हैं क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। देखिए इसका करेक्ट आंसर है क्वेश्चन नंबर 6 का ऑप्शन नंबर बी, इथियोपिया। अभी हमने मैप में देखा था इथियोपिया को, ये है इथियोपिया, है ना। चारों तरफ से क्या देख रहे हो आप, घिरा हुआ है लैंड से, चारों तरफ से लैंड से घिरा हुआ है, कहीं भी ओपनिंग नहीं है। एक तरफ इरिट्रिया है, जिबूती, सोमालिया, केन्या, सूडान, ये सारी इसकी क्या है, बॉर्डरिंग कंट्रीज हैं। सबसे ज्यादा पॉपुलेशन भी है, तो करेक्ट आंसर आपका क्या है इसमें, इथियोपिया हो गया। ठीक, चलो अगले सवाल पे बढ़ते हैं।
Which one is the largest landlocked country in the world? विश्व का सबसे बड़ा स्थलरुद्ध देश कौन सा है? अभी तो हमने पूछा पॉपुलेशन के हिसाब से, है ना, कि जनसंख्या के हिसाब से कौन सा है। अब बताइए वैसे ही कौन सा है लैंडलॉक कंट्री, सबसे बड़ी कौन सी है? अफगानिस्तान, मंगोलिया, कजाकिस्तान या फिर बोलीविया। <clears throat> ठीक है, चलिए आपका समय शुरू हो चुका है। <clears throat> Okay, समय होने वाला है समाप्त। अफगानिस्तान, मंगोलिया, कजाकिस्तान या फिर बोलीविया। करेक्ट आंसर है option number C, Kazakhstan. Central Asia को अगर आप देखेंगे तो आपको कजाकिस्तान नजर आएगा। ये है कजाकिस्तान, ठीक है, ये है सबसे बड़ा लैंडलॉक कंट्री। अब आप बोलोगे मैम लैंडलॉक कैसे है, यहाँ पे तो एक सी दिखाई दे रही है हमको, है ना, तो ये सागर नहीं है। मतलब इस सी का कंपैरिजन अगर देखा जाए, कैस्पियन सी है यहाँ पे, तो ये जो सी है साइज कम है, इसके हिसाब से हम क्या करते हैं, क्योंकि आउटर ये सी खुद ही लैंडलॉक्ड है, ये चारों तरफ खुद ही देशों से घिरी हुई है, तो हम इसको ये नहीं मानते कि इसकी आउटर जो है किसी ओशन के साथ, किसी महासागर के साथ लगी हुई है। तो इस वजह से कजाकिस्तान को माना जाता है कि ये सबसे बड़ी ऐसी कंट्री है जो चारों तरफ से कैसे घिरी हुई है, लैंड से घिरी हुई है। ठीक है, तो क्वेश्चन में कंफ्यूज मत हो जाना, क्योंकि ये सी कैसी है, खुद ही लैंडलॉक्ड है। ठीक है, इसकी वजह से, इसी के कारण इसको हम लैंडलॉक्ड मानते हैं। ठीक, चलो ये क्लियर हो गया। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, क्वेश्चन नंबर 8 पे। टिटिकाका झील जो दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी झील है, वो किसके किसके बीच स्थित है? देखो एक फैक्ट तो आपको यहीं पे मिल गया कि largest lake in South America कौन सी है, लेक टिटिकाका है। अब पूछ रहा है ये कौन से दो देशों के बीच में है, पेरू और बोलीविया, चिली और अर्जेंटीना, ब्राजील और पेरू, या कोलंबिया एंड चिली, किसके किसके बीच में है ये? लेक टिटिकाका जो साउथ अमेरिका की सबसे बड़ी झील है वो किसके बीच में मिलती है? क्वेश्चन नंबर 8। चलो सभी लोग आंसर करेंगे, जितने लोग मेरे साथ अभी जुड़ रहे हैं आप सभी का स्वागत है। हैप्पी होली आप सभी को एक बार फिर से।
आज होलिका दहन है, है ना, कल मेन आपकी होली खेली जाएगी, तो बढ़िया फेस्टिवल एंजॉय करिए, मज़े करिए, बट पढ़ाई भी करते रहना है। तो क्वेश्चंस के थ्रू हम सेशन को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बना करके आते हैं कि करेक्ट आंसर क्या होगा, देखते हैं। चलो, करेक्ट आंसर है इसका Peru and Bolivia, option number A. ये दोनों कंट्रीज कहाँ हैं? साउथ अमेरिका की हैं, पेरू और बोलीविया। देखो मैप अगर आप देखो इस तरीके से, तो ये है आपकी लेक टिटिकाका, ठीक है। और किन दो कंट्रीज के बीच में ये लग रही है, ये देखिए बॉर्डर शेयर हो रहा है, तो ये रहा पेरू और ये है बोलीविया, तो इन दोनों के बीच में है ये। दोनों कंट्रीज क्या करती हैं, इसके पानी को शेयर करती हैं। इस तरीके से देखिए, कुछ पोर्शन आपको मिल रहा है बोलीविया में, कुछ पोर्शन मिल रहा है हमको कहाँ पे, पेरू में, ठीक। चलो बढ़ते हैं अगले सवाल पे, क्वेश्चन नंबर 9 पे। अभी हमने काफ़ी ज़्यादा अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका देख लिया, अफ्रीका देख लिया, अब बढ़ते हैं थोड़ा सा अपने एशिया की तरफ। Border of Brunei is surrounded by which country? Brunei की सीमा किस देश से घिरी हुई है? साउथ एशिया आ जाता है, साउथ ईस्ट एशिया में पहुंच गए हम, तो ब्रुनेई एक कंट्री है साउथ ईस्ट एशिया की, किस देश से बॉर्डर लगता है? फिलीपींस, मलेशिया, इंडोनेशिया या फिर कंबोडिया? ब्रुनेई बॉर्डर किसके साथ लगता है इसका? चलो समय समाप्त होने वाला है, जल्दी जल्दी सब लोग इसका आंसर दे दीजिए। प्रैक्टिस करते रहिए, है ना, सेशन में प्रैक्टिस करते रहना चाहिए, प्रैक्टिस बनी रहनी चाहिए। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मलेशिया। देखो ये रहा Brunei island, South China Sea के पास में है, ब्रुनेई बे भी है। ब्रुनेई है, बॉर्डर लग रहा है किसके साथ, देखिए मलेशिया के साथ, ठीक है। बॉर्डर किसके साथ लग रहा है इसका? मलेशिया के साथ लग रहा है। तो ब्रुनेई जो कंट्री है, कैपिटल क्या है इसकी? Bandar Seri Begawan. Capital Bandar Seri Begawan, border sharing with Malaysia, ठीक। चलो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। इजी क्वेश्चन है, बस ये है कि आपको ये कुछ आइडिया दे देगा मैपिंग का, किस तरीके से मैपिंग हमें करनी है। मनीला किसकी राजधानी है? मनीला किस देश की राजधानी है? थाईलैंड, लाओस, फिलीपींस या फिर कंबोडिया?
मनीला के बारे में हम पहले भी अपने सेशंस पे बातें कर चुके हैं, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी थे कि करेंसी क्या चलती है, इन सब चीज़ों में भी हम काफ़ी सेशंस ले चुके हैं। तो बताइए मनीला किसकी कैपिटल है और किसी एक इम्पॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है मनीला में, ठीक है। तो वो हम आपके लिए होमवर्क छोड़ते हैं कि मनीला में किस चीज़ का हेडक्वार्टर है, कोई एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। तो सभी लोग मुझे उसका आंसर लिख करके बताएंगे। देखिए 10th का करेक्ट आंसर क्या है? Option number C Philippines, right. Option number C Philippines की कैपिटल है मनीला। यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट हेडक्वार्टर है, मैं क्लास में पहले बता चुकी हूँ। अब आपका ये होमवर्क है, सब मुझे लिख करके बताएंगे। चलो अगला सवाल, in which sea the country Malta is located? Malta देश किस समुद्र में स्थित है? Baltic Sea, Arabian Sea, Mediterranean Sea या फिर ईस्ट चाइना सी। माल्टा देश जो है आइलैंड है, है ना, द्वीप है, कौन से सी में है? बाल्टिक, अरेबियन, भूमध्य सागरीय या फिर ईस्ट चाइना। क्या होगा इसका आंसर? क्विकली आंसर दे दीजिए इसका। माल्टा देश है, कहाँ पर है? अभी हम इसको मैप में भी देखेंगे एक बार। ओके, क्या लग रहा है इसका आंसर क्या होगा? ठीक है, करेक्ट आंसर है Mediterranean Sea, option number C. देखिए ये रही आपकी भूमध्य सागर जो है मेडिटेरेनियन सी से हम बोलते हैं। माल्टा एंड गोजो ये दो आइलैंड हैं, द्वीप हैं, कहाँ पर लोकेटेड? ये देखिए बहुत छोटे से हैं, माल्टा एंड गोजो। तो माल्टा आइलैंड है कहाँ का? आपका मेडिटेरेनियन सी का, भूमध्य सागर का, ठीक है। अब ये मत पूछना कि भैया ये भूमध्य सागर कहाँ पर है, तो एक तरफ नजर आएगा आपको अफ्रीका, एक तरफ यहाँ पे लिख देते हैं, ये जो आपको नजर आ रहा है ये अफ्रीका का है। अभी हॉर्न देखा था ना हमने अफ्रीका का, तो यहाँ पे है अफ्रीका का हॉर्न। नीचे की साइड पे देखो कायरो ये बना हुआ है, कायरो है ये इजिप्ट, ये रहा अफ्रीका और ये रहा आपका यूरोप। तो अफ्रीका और यूरोप के बीच में भूमध्य सागर, भूमध्य सागर में ही आपकी माल्टा और गोजो दो छोटे छोटे आइलैंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी ऐसी नदी है जो भूमध्य रेखा को दो बार क्रॉस करती है, काटती है, इक्वेटर को दो बार कट करती है? कौन सी नदी है ऐसी? नील नदी है, अमेज़न नदी है, कॉन्गो नदी है या फिर मिसिसिपी नदी है? नाइल, अमेज़न, कॉन्गो या मिसिसिपी। दो बार, मतलब अगर ये इक्वेटर है तो दो बार इसको कट करेगी, एक बार यहाँ पे और एक बार यहाँ पे। तो कौन सी ऐसी नदी है?
Which river? Quickly सभी लोग आंसर देंगे जितने भी लोग जुड़े हुए हैं सेशन में, और जितने भी नए स्टूडेंट्स जुड़ रहे हैं आप सभी का भी स्वागत है एक बार सेशन में फिर से। चलो वेरी गुड, करेक्ट आंसर है option number C, Congo. Congo नदी क्या करती है? इक्वेटर को दो बार कट करती है। ये देखिए, ये रहा आपका 0 डिग्री इक्वेटर, ये वाली लाइन जो है पूरी, और ये है आपकी कॉन्गो नदी, ये पूरी नीली वाली जो दिखा रहा है, एक बार यहाँ कट कर रही है और एक बार यहाँ पे कट कर रही है, यानी जो उसका पूरा पाथ है, जिस तरीके से वो नदी बहती है, वो दो बार इक्वेटर को कट करती है। तो करेक्ट आंसर कॉन्गो होगा। और नदी कहाँ पे? ऑब्वियसली अफ्रीका में है। एक देश भी है Democratic Republic of Congo, DRC, है ना, और एक कॉन्गो देश भी है जिसे हम जायरे बोलते थे पहले। Next question, Glacier National Park कहाँ पर है? यूएसए में, नॉर्वे में, आइसलैंड में या फिर कनाडा में? ग्लेशियर नेशनल पार्क, थोड़ा सा ब्रेन को इस्तेमाल करिएगा अपना कि ग्लेशियर नेशनल पार्क कहाँ हो सकता है। ग्लेशियर नेशनल पार्क, चलो समय हो गया समाप्त। मुझे लग रहा था कि डाउट होगा आप लोगों को कि नॉर्वे, आइसलैंड ऐसी कंट्रीज हैं जहाँ पे ग्लेशियर ही ग्लेशियर होता है, बट करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यूएसए। ठीक है, option number A USA, USA में है ये ग्लेशियर नेशनल पार्क। ठीक है, यूएसए का एक शहर है मोंटाना, एक्चुअली मैं शहर का नाम भूल गई थी कहाँ पर है ये, मोंटाना में है यूएसए में, तो ग्लेशियर नेशनल पार्क, राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, कोपेनहेगन किसकी राजधानी है? Copenhagen is the capital of Sweden, Norway, Denmark या फिर कनाडा। ये सारे ऐसी कंट्रीज हैं जो ठंडी एरियाज में है ना, आर्कटिक सर्कल के पास में है, है ना, ठंडे इलाके में है। तो कोपेनहेगन जो है कहाँ की कैपिटल है, किस देश की कैपिटल है?
चलो समय समाप्त, let's see कि क्या होगा इसका आंसर। करेक्ट आंसर है option number C, Denmark. Yes, Denmark की कैपिटल है कोपेनहेगन। कोपेनहेगन में भी कुछ इंपॉर्टेंट हेडक्वार्टर्स हैं, कुछ इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, तो इसको एक बार देख लेना। नेक्स्ट सवाल, विश्व का सबसे बड़ा लैगून कौन सा है? Which one is the largest lagoon in the world? Lagoa dos Patos lagoon Brazil, Blue Lagoon Turkey, Glen Rock lagoon या न्यू कैलेडोनिया बैरियर रीफ। सबसे बड़ा लगून कौन सा है विश्व में? सबसे बड़ा लैगून, देखिए करेक्ट आंसर है option number D, New Caledonia barrier reef. ये कहाँ पर है? जो कंट्री है, ये कंट्री का नाम ही है न्यू कैलेडोनिया, दक्षिण पैसिफिक में है, साउथ पैसिफिक में एक आइलैंड है, है ना, दक्षिण पैसिफिक में एक आइलैंड है, वो मतलब आइलैंड कंट्री है आपकी न्यू कैलेडोनिया, वहां पर ही New Caledonia barrier reef located है। ठीक है, ये सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा लैगून है। और अगर हम बैरियर रीफ की बात करें, जैसे आपने देखा होगा कोरल्स जो है रीफ बनाते हैं, है ना, एक स्ट्रक्चर बनाते हैं, आपने ऑस्ट्रेलिया के बैरियर रीफ के बारे में पढ़ा होगा, तो ये तीसरे नंबर पे आती है। पहली होती है आपकी Great Australian Barrier Reef, second पे मीजो अमेरिकन बैरियर रीफ, और तीसरे नंबर पे जो रीफ आती है वो आती है न्यू कैलेडोनियन बैरियर रीफ। पर साथ में ये क्या है, विश्व का सबसे बड़ा लेगून भी है। It's the world's largest lagoon, right. चलो next question, which one is the largest island in Indian Ocean? Hind महासागर में सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? मॉरिशस, सीशेल्स, ज़ंजीबार या फिर मडागास्कर। हिंद महासागर के बारे में पूछ रहा है कि हिंद महासागर में सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है। चलो फटाफट इसका आंसर दे दो, सिंपल क्वेश्चन है ये तो, I think आपको पता होना चाहिए।
करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मडागास्कर। तो मडागास्कर है कहाँ पे भैया? अफ्रीका के पश्चिमी तट पे लगा हुआ है मडागास्कर। ये रहा मडागास्कर आपका, ये है आपका हिंद महासागर, ये अब तक तो पहचान गए होंगे इसको I think. ये है अफ्रीका। तो अफ्रीका के जो आपका महाद्वीप है उसी के पश्चिमी तट पे मडागास्कर मिलता है और ये है इंडियन ओशन का सबसे बड़ा महाद्वीप। ठीक है, अब इसकी कैपिटल क्या है? अंटननरीवो। ठीक है, कैपिटल क्या है इसकी? अंटननरीवो मडागास्कर की कैपिटल है। क्लियर है? चलिए अगले सवाल, टकला मकान डेजर्ट, टकला मकान रेगिस्तान कहाँ पर स्थित है? मंगोलिया, चाइना, इजिप्ट या फिर साउथ अफ्रीका? टकला मकान कहाँ पर स्थित है? मरुस्थल है, डेजर्ट है, है ना? तो टकला मकान कहाँ पर स्थित है? मंगोलिया, चाइना, इजिप्ट या साउथ अफ्रीका? एक काम करेंगे, कल के सेशन में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऐसे ही मिसलेनियस टाइप के लेकर के आएंगे जिसमें कुछ डेजर्ट्स के बारे में पढ़ेंगे हम, कुछ आइलैंड्स पढ़ लेंगे। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो World Map से रिलेटेड जो बचेंगी हमारे पास वो हम उसको इस नेक्स्ट सेशन में भी कवर कर लेंगे। चलो, करेक्ट आंसर है चाइना। टकला मकान जो आपका डेजर्ट है वो है चाइना में। तो अगर आप मैप देखें तो ये रहा चाइना, ठीक है, ये पूरा एरिया चाइना का है। देखो गोबी डेजर्ट ये रहा, ये येलो वाला एरिया पूरा जो नजर आ रहा है आपको ये गोबी डेजर्ट का है। तो गोबी डेजर्ट मंगोलिया में भी जाता है, बट टकला मकान जो डेजर्ट है ये पूरा है चाइना में। ठीक है, दो डेजर्ट हैं जो हमें जस्ट इंडिया के ऊपर नजर आते हैं, आपको हिमालय के ऊपर नजर आएंगे, टकला मकान और गोबी। तो गोबी डेजर्ट काफ़ी बड़ा डेजर्ट है, है ना। अगर आप रैंकिंग में देखो तो सहारा के बाद वही आता है। चाइना का टकला मकान एक इम्पॉर्टेंट और डेजर्ट है। ठीक है, क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 पे, कौन सा समुद्र ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को अलग करता है? Which sea separates Australia and New Zealand? Bohai Sea, Ionian Sea, Tasman Sea या फिर सरगासो सी? कौन सा सागर है जो इन दोनों को अलग करता है, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को? हम पहले भी बात कर चुके हैं ना तस्मान के बारे में कि किसने इसकी डिस्कवरी की थी, खोज की थी। सरगासो के बारे में भी डिस्कशन किया था कि यहाँ पे बहुत सारी मछलियाँ मिलती हैं, फाइटोप्लैंक्टन्स के लिए जानी जाती है। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को कौन सा सागर अलग करता है?
चलो करेक्ट आंसर है आपका बिल्कुल सही। I hope सभी ने सही आंसर दिया होगा। करेक्ट आंसर है तस्मान सी, तस्मान सागर। ये रहा आपका न्यूजीलैंड, ये रहा न्यूजीलैंड और ये रहा ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच में यहाँ पे जो है ये है आपका तस्मान सागर, ठीक है, ये रहा तस्मान सागर, तस्मान सी, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच में। अच्छा, ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? तो ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है कैनबरा। और न्यूजीलैंड की कैपिटल क्या है? न्यूजीलैंड की कैपिटल है वेलिंगटन, ठीक है। चलो अगला सवाल, Which one is known as lighthouse of the Mediterranean Sea? किसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ के रूप में जाना जाता है? Stromboli of Sicily, Mount Pelee of West Indies, Parícutin of Mexico या वेसुवियस ऑफ इटली। ये सारे क्या हैं आपके? ज्वालामुखी, वॉल्केनो। तो किस वॉल्केनो को कहा जाता है प्रकाश स्तंभ, light house of the Mediterranean किसे कहते हैं? I think ये मैं पहले भी डिस्कस कर चुकी हूँ आपके साथ, आपको पूरा बताया भी था कि रिंग ऑफ फायर क्या होता है। चलो देखो, रिंग ऑफ फायर के बारे में हमने बताया था आपको, पैसिफिक रिंग ऑफ फायर है ना, तो पूरा रिंग बनता है पैसिफिक के अक्रॉस इस तरीके से, जहां पे आपको क्या मैक्सिमम अर्थक्वेक और वॉल्केनो यानी ज्वालामुखी और भूकंप देखने को मिलते हैं पूरी रिंग ऑफ फायर में। उसमें से एक वॉल्केनो ऐसा है जो लगातार इरप्ट होता है, सक्रिय ज्वालामुखी है, जिसे हम बोलते हैं एक्टिव वॉल्केनो, वो है आपका स्ट्रोम्बोलाई, है ना। माउंट स्ट्रोम्बोलाई को कहा जाता है आपका प्रकाश स्तंभ। ये कैसा वॉल्केनो है? एक्टिव वॉल्केनो है, सक्रिय है। अच्छा, तीन तरीके के वॉल्केनोज कौन कौन से होते हैं? एक होता है एक्टिव, सक्रिय होता है जो लगातार इरप्ट करता है। लगातार का मतलब ये नहीं कि हर टाइम, साल में, हर 2 साल में, 6 साल में, तो मतलब फ्रीक्वेंसी जो है वो ज़्यादा होती है इरप्शन की। दूसरा होता है आपका डॉर्मेंट, डॉर्मेंट का मतलब ये है कि ये काफ़ी काफ़ी गैप के बाद, 25 साल बाद, 30 साल, 35, 50 साल बाद इरप्ट करता है, लेकिन जिसके चांसेस हैं फ्यूचर में कि ये फ्यूचर में भी क्या करेगा, इरप्ट करेगा, फटेगा। और तीसरा होता है आपका एक्सटिंक्ट, मतलब ये बिल्कुल समाप्त हो चुका है, खत्म हो चुका है। अब इसके नीचे जो मैग्मा था, जो इसका स्रोत था मैग्मा निकलने का, वो खत्म हो चुका है, तो अब ये फ्यूचर में इरप्ट नहीं करेगा, फटेगा नहीं, ठीक है। तो ये जो स्ट्रोम्बोलाई है आपका सिसिली का, ये कैसा वॉल्केनो है, एक्टिव है, लगातार इसमें क्या देखने को मिलते हैं, इरप्शन। और उसी इरप्शन के कारण आप देख रहे हैं मैग्मा ना अंदर से गर्म लावा निकल रहा है, तो बिल्कुल रोशनी फैला देता है पूरे एरिया में, तो इसी वजह से इसको कहते हैं क्या, लाइट हाउस कहते हैं मेडिटेरेनियन सी का, ठीक। और सिसिली है कहाँ पे, इटली के पास में ही है, एक आइलैंड है सिसिली का, वहां पर है ये, ठीक। चलो क्वेश्चन नंबर 20, दिन और रात बराबर कहाँ पर होते हैं? प्राइम मेरिडियन पे, पोल्स पे, अरे ये डंडे नहीं होगा, ये ध्रुव होगा, इक्वेटर पे या फिर अंटार्कटिक पे। दिन और रात बराबर कहाँ पे होते हैं? प्राइम मेरिडियन पे, ध्रुवों पे, या भूमध्य रेखा पे, या फिर अंटार्कटिक पे? देखो नॉर्मली, चलो ये क्वेश्चन आंसर कर दीजिए फिर बताते हैं। देखो करेक्ट तो आंसर है इसका बिल्कुल भूमध्य रेखा, इक्वेटर पे दिन और रात होते हैं बराबर, लेकिन ये हमेशा बराबर नहीं होते हैं, है ना। अगर आप पृथ्वी को देखोगे, ये रहा आपका 0 डिग्री, है ना। दिन और रात बराबर तब होते हैं जब डायरेक्ट इस पे सूर्य की किरणें पड़ रही होती हैं, डायरेक्ट सनरेज पड़ रही होती हैं, तब ये बराबर होते हैं। लेकिन आप जानते हैं कि सन का क्या होता है, मोशन ऊपर नीचे होता रहता है, तो ये कर्क रेखा से 23.5 डिग्रीज नॉर्थ से लेकर के 23.5 डिग्री साउथ, यानी मकर रेखा, केप्रिकॉर्न और कैंसर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इन दोनों के बीच में आप देखते हैं सूरज क्या करता रहता है, चढ़ता उतरता रहता है। तो समय के साथ, मतलब ईयर, पूरे साल में समय होता है, जैसे मार्च में देखो तो मार्च में जो है 0 डिग्री पे शाइन करेगा, लेकिन जब जून की तरफ आप जाओगे, जिसे हम सॉल्स्टिस बोलते हैं, तो सॉल्स्टिस में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे शाइन करता है, तब दिन और रात बराबर नहीं होते हैं, दिन लंबा हो जाता है, रात छोटी हो जाती है। बट इन जनरल अगर ये सवाल पूछा जाए तो इन जनरल ये बिल्कुल करेक्ट होगा कि इक्वेटर पे क्या होते हैं, दिन और रात बराबर होते हैं।
देखो प्राइम मेरिडियन का तो कोई रोल है नहीं, प्राइम मेरिडियन तो टाइम के लिए जाना जाता है, तो ये तो वैसे ही एलिमिनेट हो गया। लॉन्गिट्यूड है, है ना, देशांतर है, तो देशांतर तो हमेशा टाइम के लिए जाना जाता है। बाकी ये बचते हैं तीन, ये आपके हैं लैटिट्यूड, अक्षांश। अक्षांश जाने जाते हैं किसके लिए? हीट डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, तो ये करेक्ट आंसर है आपका इक्वेटर। ठीक, चलो क्वेश्चन नंबर 21, निम्नलिखित में से कौन सा समुद्र है जो तटरेखा विहीन है? Which of the following seas is without a coast line? इसके पास तटरेखा नहीं है लेकिन फिर भी ये क्या है? सी है, समुद्र है। काला सागर, भूमध्य सागर, सरगासो सागर या अजोव सागर। अभी मैंने वैसे इसका हिंट दिया था आपको, तो देखते हैं क्या कोई इसका आंसर बता पाता है। चलो very good, Sargasso Sagar is the correct answer. मैंने आपको बताया भी था पहले भी कि ये फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं यहाँ पे, ठीक है। दो इंपॉर्टेंट कोल्ड करंट यहाँ पे मिक्स होते हैं, एक तो यहाँ से आ रहा होता है आपका गल्फ स्ट्रीम। गल्फ स्ट्रीम कैसा है? वार्म करंट है, है ना, गर्म है, गर्म महासागरीय धारा है। और यहाँ से ऊपर से आ रहा है आपका कोल्ड लैब्राडोर करंट। ये दोनों ही यहाँ पे न्यू फाउंडलैंड के पास में यहाँ पर आकर के ये मिक्स होते हैं। वहाँ पे आपको देखने को मिलता है बहुत सारा धुआं, फॉग मिलता है। वही फॉग जो है सरगासो घास के लिए जाना जाता है। सरगासो घास जो फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं ना, मछलियाँ, मछलियों के खाने के लिए बहुत अच्छा होता है, तो इस वजह से यहाँ पे मछलियाँ भी बहुत ज़्यादा मिलती हैं। और ये देखो इसकी कोई तटरेखा तो है नहीं, ये बिल्कुल बीचों बीच में है, है ना, अटलांटिक ओशन के बिल्कुल बीचों बीच में आपको मिल रही है क्या? सरगासो सी। तो करेक्ट आंसर क्या है आपका? सरगासो सी। चलो अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 22, <clears throat> पृथ्वी की सतह पर खींचा जा सकने वाला सबसे लंबा वृत्त कौन सा होगा? The longest circle which can be drawn on the earth surface passes through what? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो आंसर मिल जाएगा। Equator, Tropic of Cancer, Arctic Circle या Tropic of Capricorn. Quickly, simple है ना, इक्वेटर है। देखो ये रहा आपका पृथ्वी, सॉरी थोड़ा सा शेप खराब हो गया पृथ्वी का, सही कर लेते हैं शेप।
ठीक है, तो जो सबसे बड़ा वृत्त बनाओगे, सर्कल बनाओगे, तो वो इक्वेटर ही तो होगा। क्यों? क्योंकि इक्वेटर खुद ही सबसे बड़ा सर्कल है, इक्वेटर सबसे बड़ा सर्कल है। तो आप बोलोगे मैम हम ये वाला क्यों नहीं बना सकते? क्योंकि मैंने आपको बताया है पृथ्वी का जो शेप होता है वो कैसा होता है, ध्रुवों पे फ्लैट होता है, है ना, और इक्वेटर पे बल्जिंग होता है, इक्वेटर पे फैला हुआ होता है और ध्रुवों पे फ्लैट होता है। तो अगर आप ध्रुव से ध्रुव को मैच करोगे तो ये डिस्टेंस कम होता है, है ना, ये डिस्टेंस कम होता है। इसलिए सबसे बड़ा जो आप सर्कल बना सकते हो तो वो बनाओगे किस पे? इक्वेटर पे। Correct answer option number A है। क्वेश्चन नंबर 23 पे 25 सवाल करने हैं आज, ठीक है। इनमें से कौन सा देश हॉर्न ऑफ अफ्रीका के नाम से जाने वाले क्षेत्र पर स्थित है? हॉर्न ऑफ अफ्रीका हम बता चुके हैं, तो जल्दी से बताइए क्या होगा कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका पे स्थित है कौन सा देश? इजिप्ट, जिबूती, सूडान या साउथ अफ्रीका? इसी सेशन में शुरुआत में बताया था, देखते हैं कितने लोगों को याद है। क्वेश्चन नंबर 23, चलो देखते हैं कितनों का सही हुआ। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जिबूती। मैंने अभी बताया था, है ना, इरिट्रिया, सोमालिया, जिबूती, है ना, ये कंट्रीज कौन सी हैं जो अफ्रीका के हॉर्न पर हैं। तो एक बार चाहो तो वो मैप फिर से देख लेते हैं, शुरू में देखा था हमने क्वेश्चन में, कहाँ गया, ये रहा, देखिए इरिट्रिया, इथियोपिया, सोमालिया, जिबूती, ये चार कंट्रीज क्या बना रही हैं? अफ्रीका का हॉर्न बना रही हैं। तो ये क्वेश्चन तो हमने सॉल्व कर लिया। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पे, ठीक है, करेक्ट आंसर देख लिया जिबूती। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पे। अफ्रीका महाद्वीप किस सागर द्वारा यूरोपीय महाद्वीप से अलग होता है? The African continent is separated from European continent by which sea? भूमध्य सागर, रेड सी, अरल सी या कैटलन सी? कौन सी ऐसा सागर है जो अफ्रीका को अलग करता है यूरोप से? मेडिटेरेनियन, रेड, अरल या कैटलन? इसको भी बता चुके हैं, अगर याद हो सेशन के बीच में बताया था अभी मैंने कि कौन सा ऐसा महासागर है जो दोनों को अलग कर रहा है।
चलिए करेक्ट आंसर है बिल्कुल मेडिटेरेनियन सी, भूमध्य सागर। अभी हमने फिगर में भी देखा था, ये रहा बीच में आपका भूमध्य सागर, एक तरफ रहा अफ्रीका और एक तरफ रहा आपका यूरोप, ठीक है, इन दोनों के बीच में भूमध्य सागर। चलो सेशन का आखिरी सवाल क्वेश्चन नंबर 25, कौन सा स्थल से घिरा हुआ समुद्र है? Which one is a land locked sea? Mediterranean Sea, Dead Sea, Laptev Sea या फिर लिगुरियन सी? क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? कौन सा ऐसा स्थल है के द्वारा घिरा हुआ समुद्र है? मेडिटेरेनियन, डेड, लैपटेव या लिगुरियन, इनमें से बताना है। सेशन का आखिरी सवाल है, फ्री हो जाइए, उसके बाद जाकर के अपने फेस्टिवल को आप एंजॉय कर सकते हैं बिल्कुल। चलिए फटाफट इसका आंसर दे दीजिए। चलो करेक्ट आंसर है इसका option number B, Dead Sea। ठीक, डेड सी है, ये देखिए ये बिल्कुल बीचों बीच में है, इसराइल जॉर्डन के बीच में लगा हुआ है, इसराइल और जॉर्डन के बीच में शेयर हो रहा है, आउटलेट कहीं नहीं है, है ना, बाहर कहीं नहीं जा सकता, इस वजह से इसे हम क्या बोलते हैं, लैंडलॉक्ड सी बोलते हैं। करेक्ट आंसर है डेड सी। ठीक, मृत सागर कहा जाता है इसको। चलिए आज के सेशन को फिर हम यहीं पे समाप्त करते हैं। जो सेशन का पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। कोई और डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो, कोई अपना फीडबैक शेयर करना चाहते हैं तो वो आप मेरे Telegram channel GS by Faria ma'am को ज्वाइन करके, स्कैन करके ज्वाइन कर सकते हैं और उस पर शेयर कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का मेरे साथ आज के सेशन में जुड़ने के लिए। हैप्पी होली एक बार फिर से आप सभी को। कल मिलेंगे फिर से 4 बजे नए सेशन में। कल रंग खेल के, रंग उतार के, थोड़ा सा फ्रेश होने के बाद सेशन को ज्वाइन करिएगा। मिलते हैं कल फिर से शाम में 4 बजे। Thank you very much.